भारत में अकेला छत्तीसगढ़ ही ऐसा प्रदेश है जहां गांव-गांव, शहर-शहर रावण की पक्की प्रतिमा गांव के बाहर धूप खाते खड़े मिलती है। ये छत्तीसगढ़ वासियों का बुराई रूपी रावण के प्रति घृणा का प्रतीक है और अपने भांजे राम के प्रति श्रद्धा आस्था का प्रमाण भी। आज भी रावण गांव के बाहर धूप धूल खाते खड़ा मिलेगा, जो यह बताता है कि उसका गांव में प्रवेश वर्जित है, यानी वह गांव को स्वीकार नहीं है। रावण भाटा छत्तीसगढ़ के लिए नया शब्द नहीं है। राजधानी रायपुर में भी रिंग रोड से लगा हुआ प्रसिद्ध मैदान है, जहां रावण की बहुत बड़ी मूर्ति खड़ी है। रावण भाटा गांव-गांव में मिलेगा। रावण भाटा में रावण की पक्की प्रतिमा बनाने का एक कारण यह भी बताया जाता है कि छत्तीसगढ़ में रामलीला गांव-गांव में हुआ करती थी। राम छत्तीसगढ़ के भांजे हैं। माता कौशल्या का मायका दक्षिण कौशल यानी छत्तीसगढ़ ही है और इस नाते भगवान राम छत्तीसगढ़ के भांजे होते हैं। भगवान राम के प्रति अगाध आस्था और श्रद्धा के कारण यहाँ गांव-गांव में रामलीला हुआ करती थी, जिसमें राम अपनी सेना के साथ हर साल दशहरे के लिए रावण का वध किया करते थे। तब हर बार पुतला बनाने के बजाय एक पक्की प्रतिमा बनाकर इसका हल ढूंढ लिया गया और हर साल गांव के बाहर दूर खड़ी रावण की प्रतिमा का वध करने राम गांव से दूर भाटा जाया करते थे, जिसे लंका जाना भी कहा जाता था। और आज भी कहीं दूर कोई वस्तु रख दी जाए तो यही कहा जाता है, कहाँ लंका में रख दिया। लंका यानी दूर और गांव के बाहर खड़ी रावण की प्रतिमा यानी लंका में खड़ा रावण। रावण की पक्की प्रतिमा छत्तीसगढ़ के अलावा भारत में और किसी प्रदेश में इतनी मात्रा में नजर नहीं आती। यहाँ छत्तीसगढ़ में गांव-गांव में एक भाटा होता है, जिसे रावण भाटा कहते हैं। यह रावण रूपी बुराई का प्रतीकात्मक विरोध भी है, जो बुराई को गांव से बाहर रखकर प्रदर्शित किया गया है। या फिर यूं कह लें कि गांव वाले यह तय कर लेते थे कि बुराई को किसी भी हाल में गांव के अंदर नहीं आने दिया जाएगा और हर साल उसका गांव से बाहर ही रावण वध के रूप में अंत कर दिया जाएगा। रावण रूपी बुराई का इससे बेहतर प्रतीकात्मक विरोध और कहीं देखने को शायद ही मिलेगा।
फिर यह विरोध इसलिए भी ज़्यादा नजर आता है क्योंकि भगवान राम छत्तीसगढ़ के भांजे होते हैं, इसलिए यहाँ गांव में बच्चे बच्चे को भाचा यानी भांजा कहा जाता है और उसके चरण स्पर्श किए जाते हैं। रावण की विशाल पक्की प्रतिमा छत्तीसगढ़ के अनेक गांव और शहरों में धूल और धूप खाते गांव और शहर से बाहर खड़ी मिलेगी। ये छत्तीसगढ़ वासियों का रावण के प्रति स्वाभाविक क्रोध है, घृणा है और हो भी क्यों ना, क्योंकि भगवान राम छत्तीसगढ़ के लाडले भांजे जो हैं।
For more information, log on to www.glibs.in.